हेलो स्टूडेंट्स, ये indiangeography की पांचवी क्लास है जिसमें हम भारत के पर्वतीय दर्रों से संबंधित सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चंस पे जाने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को अधिक से अधिक संख्या में लाइक और शेयर करिएगा। तो डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन है कि आर्यों ने भारत में किस दर्रे से होकर प्रवेश किया। सबसे पहले जानते हैं कि दर्रा क्या होता है आखिर। दर्रा सुना होगा आपने, घाट सुना होगा, ला शब्द जुड़ा होगा, या इंग्लिश में इसे पास बोलते हैं। ये सारी चीज़ें एक ही हैं। दर्रा या घाट या ला या पास, इस सब का मतलब एक है कि जो भी माउंटेन्स हैं इस तरीके से माउंट, यानी सबसे पहले जानते हैं पर्वत क्या होता है। पर्वत मीन्स एक सिंगल चोटी, ठीक है। अगर वहीं पर एक बहुत सारे पर्वत हैं और एक चेन बन रही है, उनकी एक श्रृंखला बन रही है, तो उसको हम बोलेंगे पर्वत श्रृंखला। जैसे माउंट एवरेस्ट की बात करूं तो वो एक सिंगल पर्वत है, माउंटेन्स पीक है। लेकिन अगर जहाँ बहुत सारे माउंटेन्स एक साथ जुड़े हैं और 2400 किलोमीटर लंबा एक माउंटेन सिस्टम बन जा रहा है, एक चेन बन जा रहा है, तो उसको हम हिमालय बोलते हैं। वैसे ही रॉकीज, एंडीज, एटलस, ये सब क्या हैं? ये आपकी पर्वत श्रृंखला हैं, यानी बहुत सारे पर्वत एक साथ जुड़े हुए हैं। अब इन्हीं पर्वत श्रृंखलाओं के बीच में से जो एक रास्ता होता है जहाँ पर दो पर्वत आपस में, यानी एक पर्वत ऐसे है, दूसरा पर्वत ऐसे है, अब इन दोनों के बीच में कोई नदी बह रही होगी या किसी और कारणवश इन दोनों के बीच में जो रास्ता होता है जिससे हम आसानी से एक, एक जगह से एक पर्वत के एक तरफ से दूसरी तरफ जा सकें, उसको हम दर्रा, घाट या ला या पास बोलते हैं। यानी सिंपल पर्वतों के बीच से जो एक रास्ता होता है जहाँ से आप रोडवे बना सकते हो, रेलवे बना सकते हो, जहाँ से एक तरफ से पहाड़ के दूसरी तरफ जा सकते हो, उसको हम दर्रा, घाट या ला या पास बोलते हैं। दर्रा हिंदी का शब्द है, दर्रा, घाट ये सब हिंदी के शब्द हैं। ला आपका तिब्बत में बोला जाता है, दर्रे को ही तिब्बत में ला बोलते हैं। तो जितने भी नाम सुनेंगे आप, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, आपका सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, इधर आपके सब, सभी दर्रों के पीछे ला शब्द जुड़ा मिलेगा। अभी हम सारे स्टडी करेंगे। और जबकि अब पश्चिमी घाट की तरफ चलेंगे तो वहाँ पर जितने भी दर्रे हैं उसमें घाट शब्द जुड़ा होगा, ठीक है। इंग्लिश में इसी चीज़ को पास बोलते हैं। और अधिकतर जितने भी घाट वगैरह हैं सब नदियाँ द्वारा निर्मित हैं, यानी पहाड़ों को चीरते हुए जब नदियाँ आती हैं, जैसे ये अगर पहाड़ है तो इसके बीच से जब नदी गुजर रही है तो यहाँ पे एक गॉर्ज कैनियन बना देगी, यानी गड्ढा कर देगी। उसी गड्ढे के एक साइड पे रोड बन जाता है जिसको हम पास बोलते हैं, दर्रा बोलते हैं। तो आप, मैं समझ पा रहा हूँ कि आप ये सारी चीज़ें जान चुके होंगे। तो क्वेश्चन नंबर पहला है कि आर्यों ने भारत में किस दर्रे से होकर प्रवेश किया था। यानी आर्य, आर्यों का जो आगमन हुआ था, सबसे पहले इंडिया में सिविलाइजेशन की बात करूं तो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी, ठीक है, जिसे शहरी सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता बोलते हैं। इस सभ्यता के बाद ये माना जाता है कि आर्यों का आगमन हुआ इंडिया की तरफ, इंडिया की तरफ, यानी मूल अभी तक जो माना जाता है कि वो सेंट्रल एशिया से आर्यों का आगमन ईरान होते हुए, ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान होते हुए इंडिया की तरफ हुआ। तो भारत में किस दर्रे से होकर आर्य आए थे, ये क्वेश्चन है आपका। खैबर दर्रा, बोलन दर्रा, काराकोरम या सिपकीला दर्रा। तो इन चारों दर्रों की लोकेशन जानते हैं। काराकोरम है आपका लद्दाख में, यानी पहले जम्मू कश्मीर का पार्ट था, आज ये लद्दाख का पार्ट है। सिपकीला हिमाचल प्रदेश का पार्ट है। बोलन और खैबर ये दोनों पासेस आपके पाकिस्तान में आपको देखने को मिलेंगे। इनकी लोकेशन देखते हैं। यहाँ पे मैंने एक मैप बनाया हुआ है, तो ये है आपका इंडिया, ये इंडिया वाला रीजन है, भारत है। भारत के पास में भारत का सबसे गहरा मित्र पाकिस्तान, ठीक है। पाकिस्तान से और पश्चिम में चलेंगे तो अफगानिस्तान। अब इन दोनों के ही बॉर्डर पे, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर पे आपको पहला दर्रा नॉर्थ में देखने को मिलेगा, खैबर दर्रा। इसी दर्रे से होते हुए आर्यों का आगमन हुआ था, यानी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर पहले का करेक्ट आंसर रहेगा खैबर दर्रा, ठीक है। अब दूसरे और दर्रे भी देख लेते हैं इसी लोकेशन के आसपास। तो खैबर दर्रा के नीचे देखेंगे आप गोमल दर्रा, ठीक है। क्या नाम है? गोमल दर्रा। ये आप थोड़ा सा बोलते रहेंगे मेरे साथ तो ये चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। अफगानिस्तान पाकिस्तान के बॉर्डर पे खैबर दर्रा है, उसके साउथ में है आपका गोमल दर्रा, और गोमल दर्रे के साउथ में है आपका बोलन दर्रा, ठीक है। खैबर, गोमल एंड बोलन ये तीनों एक ही लोकेशन पे हैं, पाकिस्तान वाले रीजन में हैं, अफगानिस्तान पाकिस्तान के बॉर्डर पे हैं, ठीक है। इन्हीं तरफ से जितने भी आक्रमण हुए हैं इंडिया में, ज़मीन से, ज़मीन से चाहे वो महमूद गजनवी का आक्रमण हो या आपका उससे पहले सिकंदर का आक्रमण हो, ठीक है, या फिर आर्यों का आक्रमण, आर्यों का आगमन हो, ये सभी इन इन्हीं दर्रों के थ्रू हुआ है, ठीक है। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण है खैबर दर्रा। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन वन, यानी ऑप्शन ए खैबर दर्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा है। थोड़ा सा, हाँ, क्वेश्चन नंबर टू, हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा है। हिमाचल प्रदेश में इन चारों में से कौन सा दर्रा है? सिपकीला दर्रा, जोजिला, नाथुला या जिलेपला। ये Ssc सन दो हज़ार ग्यारह में आया हुआ क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चंस को समझाने से पहले मैं जितने भी दर्रे हैं इंडिया के उन सभी को एक मैप के जरिए से आपको दिखा देता हूं, ताकि चीज़ें आप रिकॉल कर पाएँ, याद कर पाएँ ईजिली। ये इंडिया के सभी मेजर पासेस हैं, मुख्यतः जितने भी दर्रे हैं वो सब इसमें लिखे हुए हैं। इससे बाहर आपका कोई जितने भी जो भी दो चार दर्रे बचेंगे वो इससे बाहर नहीं आने वाले, कोई भी क्वेश्चन नहीं आने वाला। आ, तो एक एक करके स्टडी करते हैं। सबसे पहले आते हैं जम्मू कश्मीर की तरफ, जम्मू कश्मीर और लद्दाख की तरफ।
तो मैंने यहाँ पे अलग-अलग स्टेट के अलग-अलग कलर से डिवीज़न कर रखा है। जैसे अगर आप जम्मू कश्मीर और लद्दाख का जो कलर देखेंगे, बैंगनी कलर के जितने भी आपके दर्रे देख पा रहे हैं वो सभी जम्मू कश्मीर और लद्दाख से हैं। अब जम्मू कश्मीर पे आपको ध्यान रखना है कि कौन-कौन सा दर्रा है। एक ये महत्वपूर्ण दर्रा है आपका जम्मू कश्मीर का, जिसे हम बोलते हैं बुर्जिल पास, बुर्जिल दर्रा, ठीक है। तो बुर्जिल कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में, ठीक है। ऊपर ये वाला रीजन लद्दाख का रह गया, नीचे जम्मू कश्मीर में बुर्जिल दर्रा, बुर्जिल दर्रे से नीचे है पीर पंजाल दर्रा, ठीक है। पीर पंजाल क्योंकि वहाँ पे पहाड़ी है, पीर पंजाल पहाड़ी, तो उसको कट करते हुए जो दर्रा है उसको पीर पंजाल पास बोलते हैं। उसी प्रकार से तीसरा है आपका बनिहाल दर्रा, ठीक है। तो बनिहाल, पीर पंजाल और बुर्जिल, ये तीनों कहाँ पे हैं? जम्मू कश्मीर में। अब हम देखते हैं लद्दाख वाले रीजन में। लद्दाख वाले आप रीजन में देखेंगे जोजिला दर्रा, खारदुंगला दर्रा, ठीक है, जोजिला, खारदुंगला, मीन ताका, मीन ताका पास, ये आपका काराकोरम श्रेणी में देखने को मिलेगा। इस पूरे लोकेशन में आपका काराकोरम श्रेणी देखने को मिलती है। तो यहाँ पे आपका मीन ताका पास, मीन ताका पास, पारपीक पास, पारपीक दर्रा, कुंजेर जाब पास, ठीक है, कुंजेर जाब। अब इनमें से आपको सारे याद नहीं रखने हैं। जिस पे मेरा ये रेड लाइन लिखा, रेड लाइन या जैसे अगिल पास के नीचे मैंने अंडरलाइन किया हुआ है, मीनता का पास के अंडरलाइन किया हुआ है, तो इस ये वाले जितने भी अंडरलाइन वाले हैं ये आपको रट लेने हैं। ये आपके जितने भी competitive exams रहेंगे उनमें आने ही आने तय हैं, ठीक है। और इस ये जो भी मैं करा रहा हूँ इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम, मेरे जो टेलीग्राम चैनल है यानी उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो टेलीग्राम चैनल पे मैं डाल दूंगा। और दूसरा कमेंट सेक्शन जो रहेगा उसमें भी मैं टेलीग्राम चैनल की लिंक दे दूँगा, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल में ये पीडीएफ आपको ईजिली मिल जाएगी। अब यहाँ पे पारपीक पास है, कुंजरजा पास है, अघिल पास, इसको आपको ध्यान रखना है। अघिल पास बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काराकोरम श्रेणी में है, ये आपका काराकोरम श्रेणी है। अब ये है कारा लद्दाख से किसको कनेक्ट कर रहा है? चीन से कनेक्ट कर रहा है, ठीक है। जितने भी आपको यहाँ मीनता का पास है, पारपीक पास है, कुंजरजा पास है, अघिल पास है, ये सभी आपके लद्दाख से चीन को कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। इसी प्रकार से काराताग पास, ठीक है, लानकला। अब यहाँ पे जितने भी तिब्बत से जुड़ा हुआ पोर्शन है ये वाला, यहाँ से आपको ला वाला शब्द ये स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि ये सारे क्या हैं, ला का मतलब तिब्बत में होता है दर्रा, ठीक है। तो लानकला ये भी तिब्बत और लद्दाख के बीच में है। पेनसीला ये आपका अन, थोड़ा सा अंदर की तरफ देखने को मिलेगा इंटीरियर लोकेशन में। चांगला दर्रा, ठीक है, यहाँ पे लोकेटेड है। उमलिंगा, उमलिंगला दर्रा ये इंपॉर्टेंट है, उमलिंगला, ठीक है, तो इसको आप याद रखिएगा। उमलिंगला आपका लद्दाख वाले रीजन में है और लद्दाख से तिब्बत वाले रीजन को कनेक्ट करता है। इसी प्रकार से इमेसला दर्रा, ये आपका जम्मू सॉरी लद्दाख वाला रीजन है और तिब्बत को कनेक्ट करता है, और इसी के पास से होते हुए जा रही है आपकी सतलज नदी, ठीक है। लेकिन किस, अब ये सारे आपने देखे कश्मीर और लद्दाख वाले रीजन। अब हम देखते हैं हिमाचल प्रदेश।
ये आपके हिमाचल प्रदेश वाले सारे, एक ये वाला पास है, सारे पास ये हैं। पहला पास है बारालाचाला दर्रा, ठीक है। ये आपका लेह को मना मंडी से जोड़ता है। ये सारे हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में एक जगह है मंडी। अब मंडी को लेह वाले रीजन से, यहाँ पे आपकी लेह है, ठीक है, लद्दाख की कैपिटल। अब इसको कनेक्ट करता है आपस में, मंडी को लेह से कनेक्ट करता है बारालाचाला दर्रा, ठीक है। यहीं से होते हुए चेनाब नदी जो गुजरती है, चेनाब नदी, ठीक है। बारालाचाला दर्रा, चेनाब नदी और लेह को मंडी से कनेक्ट करता है, इतना आप ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट पास है ये। इसके बाद हिमाचल प्रदेश में दूसरा दर्रा है देवसा पास, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे रोहतांग पास, बहुत इंपॉर्टेंट दर्रा है ये। रोहतांग पास से आपको रावी नदी देखने को मिलेगी, रावी नदी गुजरती है और ये आपका पीर पंजाल घाटियों में है, यानी पीर पंजाल जो पहाड़ियाँ हैं उसकी एक घाटी से गुजरता है रोहतांग दर्रा। यानी ये रावी नदी की जो गॉर्ज है, रावी नदी जो गॉर्ज बनाती है उसमें है आपका रोहतांग दर्रा। इसके जस्ट नीचे है आपका सिपकीला, यहाँ से होती हुई आपकी सतलज नदी गुजरती है, ठीक है। तो सतलज नदी का जो पास है वो है आपका सिपकीला पास, ठीक है। यहाँ पे सतलज नदी के द्वारा गॉर्ज बनता है, उसी पे जो रास्ता बना हुआ है उसी को हम सिपकीला दर्रा बोलते हैं। ये आपका इंडिया, इंडिया और चाइना के बीच में है सिपकीला पास, ठीक है। इंडिया और चाइना के ट्रेड कराता है, आपस में व्यापार कराता है। इसके बाद हम बात करेंगे उत्तराखंड के दर्रों की। तो उत्तराखंड में आप ध्यान रखेंगे मूलिंगला, ठीक है, उत्तराखंड में आपका मूलिंगला। इसके बाद है मांगसाधुरा, मांगसाधुरा इंपॉर्टेंट पास है, ये मानसरोवर यात्रा के लिए जाना जाता है, ठीक है। मानसरोवर यात्रा आपकी तिब्बत में होती है, मानसरोवर लोक, मानसरोवर झील है आपकी तिब्बत में, वो उसकी तरफ जाना, यानी इंडिया से जब आप मानसरोवर जाएंगे तो आप मानसो मंगसाधुरा पास से होके गुजरेंगे, ठीक है। यानी दो तीन ऑप्शन रहेंगे आपको, या तो मंगसाधुरा पास से जाओ या फिर आप लिपुलेख दर्रे से जाओ, ठीक है। तो आप मंगसाधुरा से भी ऑप्शन है कि मानसरोवर यात्रा कर सकते हैं, बट मंगसाधुरा में सबसे प्रॉब्लम क्या है, वो है लैंडस्लाइड। ये बहुत ही लैंडस्लाइड प्रोन रीजन है मंगसाधुरा रीजन, तो यहाँ पे भूस्खलन बार बार होते रहते हैं, तो इस वजह से अधिकतर जो मानसरोवर यात्रा की जाती है वो लिपुलेख दर्रे से की जाती है। इसके बाद है माना, ठीक है, माना पास, माना दर्रा। इसके बाद है नीति दर्रा, और ये है आपका लिपुलेख, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये यूके यानी उत्तराखंड को तिब्बत से कनेक्ट करता है और चाइना से व्यापार करने में भी सहायता करता है। इंपॉर्टेंट फॉर मानसरोवर यात्रा, ठीक है। मानसरोवर के लिए हमने अभी इससे पहले पढ़ा था मांगसाधुरा, वैसे ही हम क्या पढ़ रहे हैं लिपुलेख। मांगसाधुरा में लैंडस्लाइड ज़्यादा होती है, इसी वजह से लिपुलेख की तरफ बहुत जितने भी तीर्थयात्री हैं वो लिपुलेख के रास्ते से आपका तिब्बत में जाते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे लास्ट बचा है आपका ट्रेल पास, ठीक है। तो आपने यहाँ पे पढ़े मूलिंगला दर्रा, मंगसाधुरा दर्रा, माना पास, नीति पास, लिपुलेख, ट्रेल पास, ये सभी आपके उत्तराखंड के आपके दर्रे हैं। इसी प्रकार से आगे बढ़ते हैं।
उत्तराखंड से आगे बढ़ेंगे तो आपको यहाँ पे तीन पास देखने को मिलेंगे, नाकुला, नाथुला और जेलेपला। इनमें से आपको नाथुला और जेलेपला याद रखने हैं, रट लेने हैं। ये तीनों ही पास आपकी सिक्किम में देखने को मिलेंगे, नाकुला, नाथुला और जेलेपला, एन एन जे, याद रखिएगा। अब नाथुला की अगर हम बात करें, ये है आपका नाथुला दर्रा, ठीक है। नाथुला में है आपका सिक्किम, यानी ये सिक्किम रीजन में है, सिक्किम प्रांत में है। इंडिया को चाइना से कनेक्ट करता है। और ये जो प्राचीन सिल्क ट्रेड होता था, जो सिल्क रूट था, चीन से यूरोप की तरफ जो सिल्क का रास्ता था, सिल्क का मार्ग था जिससे व्यापार होता था, उसके रास्ते पे आता है, यानी वहाँ उसको कनेक्ट करता है, सिल्क रूट से कनेक्ट करता है ये इंडिया को, नाथुला दर्रा, ठीक है। इसी प्रकार से हम देखते हैं जिलेपला दर्रा। जिलेपला दर्रा ये भी आपका, सॉरी, ये भी आपका सिक्किम में है, ठीक है। जिलेपला दर्रा भी सिक्किम में है और ये चुम्बी घाटी को, चुम्बी वैली को कनेक्ट करता है, चुम्बी वैली को कनेक्ट करता है सिक्किम से, ठीक है। इसी प्रकार से हम देखेंगे अरुणाचल प्रदेश के घाट, अरुणाचल प्रदेश के दर्रे। तो अरुणाचल प्रदेश में आपको सबसे इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगा बोमडीला, ठीक है। बोमडीला, बोमडीला अरुणाचल प्रदेश को कनेक्ट करता है तिब्बत से, यानी ये अरुणाचल प्रदेश का अलग रीजन है, तो यहाँ पे आपको बोमडीला दिख रहा है। अरुणाचल प्रदेश में इसी रीजन में है आपका तवांग, यहाँ पे बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री है तवांग, सबसे बड़ी बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री है तवांग। ये तवांग को कनेक्ट करता है लहासा से, जो तिब्बत की कैपिटल है, यानी चीन ने जो तिब्बत कब्जा लिया उन्नीस सौ उनसठ में, उसकी जो राजधानी है लहासा, यहाँ पे उसको कनेक्ट करता है आपका बोमडीला पास, ठीक है। तवांग को लहासा से कनेक्ट करता है, या फिर आप कह सकते हैं कि अरुणाचल प्रदेश को लहासा या तिब्बत से कनेक्ट करता है, ठीक है। इसी प्रकार से हम पढ़ सकते हैं यहाँ पे योंगा पास, योंग या पास, ठीक है। दिहांग पास, क्योंकि यहाँ से दिहांग नदी जा रही है, ठीक है, दिहांग पास ये वाला लोकेशन। दीपेर पास, दीपेर पास, ठीक है। कुमजावांग पास, कुमजावांग पास, चंकन पास, लेखा पानी पास, ये आप ध्यान रखेंगे, लेखा पानी पास, लेखा पानी पास आपका अरुणाचल प्रदेश में लोकेटेड है। इसी प्रकार से हुंग, ये आपका प्रोनाउंस करने, आप अपने आप से प्रोनाउंस करिएगा, हपूनगान पास, ठीक है। इसी प्रकार से थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको मणिपुर में एक पास देखने को मिलेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पास है, इसे बोलते हैं तुजू पास, टुजू पास, ठीक है। ये तु, जो तुजू दर्रा है ये आपका कनेक्ट करता है इम्फाल की, सॉरी इम्फाल को म्यांमार से। इम्फाल कहाँ की राजधानी है? मणिपुर की। तो ये वाला पूरा स्टेट कौन सा है? मणिपुर है। मणिपुर में है आपका तुजू पास, जो कनेक्ट करता है इम्फाल को मणिपुर म्यांमार से, ठीक है। ये वाला देश जो है म्यांमार है, तो म्यांमार को मणिपुर से कनेक्ट करता है तुजू पास।
इसी तरीके से अब यहाँ पे आएंगे आप, टोंगिया पास देखने को मिलेगा। टोंगिया पास, टोंगियो पास आपका रखाइन स्टेट में है, म्यांमार, जो म्यांमार का एक राज्य है रखाइन, जहाँ पे आपने सुना होगा रोहिंग्या वाला जो मसला हुआ था वो रखाइन दर, रखाइन स्टेट में ही हुआ था। उसी रीजन में है आपका टोंगिया पास। वहाँ पे इंडिया और म्यांमार के बीच में ये आपका चेन बनता है या ट्रेड व्यापार के लिए जाना जाता है टोंगिया पास, ठीक है। ये सारे दर्रे हमने देखे हिमालय वाले रीजन के। अब थोड़े से हम साउथ इंडिया वाले या पेनिनसुलर जो आपका पठारी प्रदेश है भारत का, उसके सारे दर्रे को देखते हैं। आ, उससे पहले हम राजस्थान वाला रीजन देख लेंगे। यहाँ पे आपका अरावली पर्वत श्रेणी, यहीं पर हैं आपके गोरम घाट, ठीक है, गोरम घाट या पीपली घाट, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लोकेशन थोड़ा सा डिफरेंट, यानी जो दर्रों का जो नाम है वो अलग सा दिखने लगेगा, यहाँ पे घाट शब्द यूज होने लगा, ठीक है। तो यहाँ पे अरावली में ही है घोरम, गोरम घाट और पीपली घाट, ठीक है, एक ही लोकेशन है गोरम घाट या पीपली घाट। उसी प्रकार से हल्दी घाटी का पास, हल्दी घाटी का दर्रा, जहाँ पर बहुत फेमस बैटल हुई थी हल्दी घाटी की पंद्रह सौ छिहत्तर में। नेक्स्ट है असीरगढ़, ठीक है, ये वाली जो लोकेशन है वो असीरगढ़, ये आपका मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के बॉर्डर पे देखने को मिलेगा, मेनली मध्य प्रदेश में असीरगढ़, ठीक है। ये एक रास्ता प्रोवाइड करता है दक्कन के पठार की तरफ जाने के लिए, यानी अगर आप इस साइड से प्लेन रीजन से अगर पठार की तरफ जा रहे हैं तो दक्कन के पठार की तरफ ये आपका रास्ता देता है असीरगढ़, ठीक है। इसी से जस्ट नीचे महाराष्ट्र वाले रीजन में आपको दो तीन पास देखने को मिलेंगे, जिसका पहला नाम है थालघाट, ठीक है। थालघाट, भोरघाट, पालघाट, ये आप रट लेंगे। पहला है थालघाट, जिसे कसर घाट भी बोलते हैं, कासर घाट पास भी बोलते हैं, ठीक है। और ये जो पास है थालघाट, ये कनेक्ट करता है मुंबई को नासिक से, ठीक है, मुंबई को नासिक से या मुंबई को कोलकाता से बोल सकते हैं, ठीक है। तो थालघाट जिसे कसारा घाट भी बोलते हैं, ये महाराष्ट्र में लोकेटेड है और मुंबई को नासिक से कनेक्ट करता है। इसके बाद आता है मालसेज घाट, ठीक है, ये भी आपका महाराष्ट्र रीजन में देखने को मिलेगा। और ये पूरा रीजन आपका ये पश्चिमी घाट का है, वेस्टर्न घाट, इस ये पूरा जहाँ ये वाले जो लोकेशन है, जो पर्वत श्रृंखला है जिनके बीच से होते हुए जो पासेस हैं, दर्रे हैं, उस जो पर्वत श्रृंखला का नाम क्या है, पश्चिमी घाट। अब ये सारे पासेस पश्चिमी घाट के हैं। तो अभी हमने देखा थालघाट, थालघाट से नीचे आपके मलसेज घाट, मलसेज घाट के नीचे आपका भोर घाट, ठीक है। तो ये वाली लोकेशन है भोर घाट, जो मुंबई को पुणे से कनेक्ट करती है, मुंबई को पुणे से कनेक्ट करती है, ठीक है। थालघाट मुंबई से नासिक के बीच में था, ठीक है।
नेक्स्ट है नानी घाट। नानी घाट ये भी आपका मध्य प्रदेश महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा। नीचे है कुंभ कुंभारली घाट, ठीक है, कुंभारली घाट पास। और इससे नीचे है आपका महाराष्ट्र और गोवा के बीच में चोरला घाट, ठीक है। थोड़ा और साउथ इंडिया की तरफ चलेंगे तो आपको एक घाट बहुत ही फेमस घाट है पाल घाट, जिसे हम पलक्कड़ घाट भी बोलते हैं, पलक्कड़ पास भी बोलते हैं, ठीक है। पलक्कड़ या पालघाट ये आपका तमिलनाडु वाले रीजन, तमिलनाडु को केरल से कनेक्ट करता है, ठीक है, तमिलनाडु को केरल से कनेक्ट करता है। और यहाँ पर एक है कोयम्बटूर, ठीक है, कोयम्बटूर शहर को कनेक्ट करता है कोचिन से, यानी कोची को कोयम्बटूर से भी कनेक्ट करता है आपस में, और तमिलनाडु को केरल से भी कनेक्ट करता है, ठीक है, कोचिन को कोयम्बटूर से। और यहाँ पर जो पर्वत श्रृंखला है वो है आपका पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट में भी जो पर्वत श्रृंखला है वो नॉर्थ की तरफ, यानी ये वाला आपका घाट है, ये आपका घाट है, तो इस वाले लोकेशन में है नीलगिरी, और साउथ में है, नीचे है आपकी अन्नामलाई, ठीक है, यानी नीलगिरी और अन्नामलाई के बीच में है आपका पालघाट या पलक्कड़ घाट, ठीक है। एक दो फैक्ट और याद रखना है, पालघाट जो है वो सबसे वाइडेस्ट गैप है, ठीक है, widest gap between western Ghat, यानी वेस्टर्न घाट में जितने भी पासेस आपने देखे ये सारे, उनमें से सबसे ज़्यादा चौड़ाई वाला है आपका पालघाट, ठीक है। वैसे ही जितने भी घाट पूरे इंडिया में हैं उसमें सबसे अधिक ऊंचाई पर मोटरेबल, यानी जहाँ पर जहाँ से होते हुए वाहन गुजर सकते हैं, जो ऐसा पास है आपका उमलिंगला पास, यानी मोटरेबल पास जहाँ सबसे ऊंचाई पर जो मोटरेबल पास है इंडिया का वो है आपका उमलिंगला पास, ठीक है। अब चलते हैं वापस क्वेश्चंस की तरफ। तो question number second, question number second था कि हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा कौन सा है, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहेगा सिपकीला, क्योंकि जोजिला, नाथुला, सॉरी जोजिला आपका जम्मू कश्मीर में है, सॉरी लद्दाख में है, नाथुला और जेलेपला ये दोनों ही आपके सिक्किम में है। ये Ssc सन दो हज़ार ग्यारह का क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर थर्ड है जवाहर सुरंग नामक नाम किस प्राकृतिक पर्वतीय दर्रे को किया दिया जाता है, यानी जवाहर सुरंग किस दर्रे से होकर गुजरती है? पीर पंजाल दर्रा, बुंदिल पीर दर्रा, बनिहाल दर्रा या सिपकीला दर्रा? तो सिपकीला हिमाचल प्रदेश में है, बनिहाल आपका जम्मू जम्मू कश्मीर वाले रीजन में है, ये आपका हिमाचल प्रदेश में है सिपकीला, ये आपका लद्दाख वाला रीजन है, पीर पंजाल आपका जम्मू कश्मीर वाला रीजन है। तो यहाँ से जवाहर सुरंग किससे होते हुए गुजरती है? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, यानी बनिहाल दर्रा, ठीक है।
बनिहाल दर्रा आपका जम्मू कश्मीर में लोकेटेड है। पीर पंजाल पर्वत श्रृंखलाओं से बीच से होते हुए जाता है बनिहाल दर्रा, और बनिहाल कनेक्ट करता है, जो बनिहाल दर्रा है वो कनेक्ट करता है बनिहाल को काजी कुंड से, ठीक है, या काजी कुंड से, यानी ये जम्मू से श्रीनगर के बीच, जम्मू और श्रीनगर के बीच में जाने वाला रास्ता बन देता है बनिहाल दर्रा, ठीक है। बनिहाल किस किस के बीच में है? जम्मू और श्रीनगर के बीच में। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये है आपका बनिहाल पास, ठीक है। बनिहाल पास कनेक्ट करता है जम्मू से, ये आपका जम्मू वाला रीजन है, और यहाँ पे आपका श्रीनगर, इन दोनों के बीच में आपस में कनेक्ट करता है बनिहाल दर्रा, ठीक है, जहाँ से जवाहर सुरंग जाती है। इसी प्रकार से यहाँ पे है जोजिला दर्रा, ये कनेक्ट करता है आपका श्रीनगर से, श्रीनगर को लेह से, ठीक है, यानी जम्मू कश्मीर को आपका लद्दाख वाले रीजन से और लेह, लेह से कनेक्ट करता है जोजिला पास। तो यहाँ पे दो आपको पास ध्यान रखेंगे, बनिहाल जम्मू से श्रीनगर और श्रीनगर से लेह कनेक्ट करता है जोजिला, ठीक है। क्वेश्चंस की तरफ चल, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा पश्चिमी घाट पर्वतमाला में स्थित नहीं है? थाल घाट, भोर घाट, पाल घाट और पीपली घाट, ठीक है। तो एक बार फिर से हम मैप की तरफ चलते हैं, बार बार मैप देखेंगे तो चीज़ें याद हो जाएंगी कि इनमें से कौन सा पश्चिमी घाट पर्वतमाला में स्थित नहीं है, थाल घाट, भोर घाट, पाल घाट या पीपली घाट। तो इस यहाँ पे अब मैं करेक्ट आंसर बता दे रहा हूँ, वो रहेगा पीपली घाट, क्योंकि ये राजस्थान में स्थित है और इसे ही गोमल घाट कहा जाता है, ठीक है। सॉरी, थाल घाट, भोर घाट और पाल घाट। पाल घाट आपका केरल और तमिलनाडु के बीच में है, जिसे पलक्कड़ कहा जाता है, जबकि थाल घाट, भोर घाट ये दोनों ही महाराष्ट्र में हैं। इन दोनों की, इन तीनों की लोकेशंस दिखा देते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ये है आपका पीपली घाट, अरावली पर्वत श्रृंखला के बीच में है। आपसे क्वेश्चन पूछा था कि पश्चिमी घाट में कौन-कौन से घाट हैं, तो चार में से आपका थाल घाट ये वाला रीजन, भोर घाट और आपका इस वाले रीजन में है नीचे पाल घाट, ठीक है। तो ये आपके सभी पश्चिमी घाट में है, जबकि पीपली घाट, पीपली घाट या गोरम घाट ये आपका अरावली पर्वत श्रृंखला का पार्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव है, पीपली घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा अरावली में। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जोजिला दर्रा जोड़ता है श्रीनगर और लेह को, कलिपोंग या लहासा को, चंबा और स्पीति को, अरुणाचल प्रदेश से लहासा को। तो सबसे पहले जोजिला के बारे में हम, हमें पता है कि जोजिला कहाँ पे है, लद्दाख वाले रीजन में है। तो लद्दाख में ये किसको कनेक्ट करेगा? ये श्रीनगर को लेह से कनेक्ट करेगा। एक बार फिर से मैप पे चलते हैं। ये जम्मू कश्मीर और लद्दाख का मैप है। यहाँ पे था बनियाल, उसके बारे में हमने पढ़ा था कि ये जम्मू से, जम्मू से श्रीनगर को कनेक्ट कर रहा था आपस में। इसी प्रकार से यहाँ पे है जोजिला, जो श्रीनगर से, इस ये श्रीनगर से लेह को कनेक्ट करेगा, ठीक है। तो लेह और श्रीनगर के बीच में एक लिंक देता है जोजिला पास।
क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर था श्रीनगर और लेह। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, पालघाट दर्रा निम्नलिखित में से किन दो राज्यों के बीच में है? तो पालघाट या पलक्कड़ घाट ये दोनों ही आपके केरल और तमिलनाडु के बीच में है। पालघाट केरल और तमिलनाडु के बीच में है, नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ी के बीच में है, और इसी प्रकार से ये कोची और कोयम्बटूर के बीच का रास्ता प्रोवाइड करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, तुज्जू दर्रा भारत को किस देश से जोड़ता है? अब इसकी लोकेशन जानते हैं कि तुज्जू दर्रा है कहाँ पे। ऑप्शन दे रखे हैं चीन, म्यांमार, नेपाल या भूटान। तो इसका करेक्ट आंसर है म्यांमार। ठीक है, ये आपका मणिपुर में लोकेटेड है, तुज्जू, तुज्जू दर्रा मणिपुर में है, जो इम्फाल को म्यांमार से कनेक्ट करता है। मणिपुर की राजधानी है, मणिपुर की राजधानी इम्फाल, इम्फाल को म्यांमार से कनेक्ट करता है तुज्जू दर्रा। लोकेशन देख लेते हैं एक बार फिर से। यहाँ पे है आपका पूर्वी घाट, जो पूर्वी पर्वत श्रृंखला है तुज्जू पास, ये है आपका, ये आपका इम्फाल को म्यांमार से कनेक्ट करता है, मणिपुर में लोकेटेड है, जिसकी राजधानी है इम्फाल। क्वेश्चन नंबर नाइन, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में, सिक्किम में, मणिपुर में। तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा उत्तराखंड में। ठीक है, उत्तराखंड के और सभी दर्रों को एक बार फिर से मैप पे देखते हैं। तो यहाँ पर जितने भी येलो कलर से जितने भी आपके दर्रे दिख रहे हैं ये सभी आपके उत्तराखंड के हैं, जिसमें है मुलिंगला, मांगसधुरा, माना, नीति, लिपुलेख और ट्रेल पास, ये सभी आपके उत्तराखंड के दर्रे हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, बोमडीला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? सिक्किम में, मणिपुर में, अरुणाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में। तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा अरुणाचल प्रदेश। बोमडीला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में लोकेटेड है। ये आपका तवांग रीजन है इंडिया का। यहाँ पर बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री है, सबसे बड़ी बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री है तवांग। इसको कनेक्ट करता है ल्हासा से। ल्हासा तिब्बत की कैपिटल है। तो बोमडीला अरुणाचल प्रदेश को सिक्किम से, सॉरी, अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से कनेक्ट करता है बोमडीला दर्रा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन नंबर इलेवन में है जोजिला दर्रा किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो यहाँ पर ये जम्मू कश्मीर में स्थित दिखेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है? माना एवं नीति, नाथुला एवं जेलेपला, सिपकीला एवं यांग्याप दर्रा, बुर्जिला एवं जोजिला दर्रा। तो इन दोनों में से सिक्किम राज्य में देखने के इनमें से कौन सा सिक्किम राज्य में स्थित है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, क्योंकि नाथुला दर्रा, नाकुला दर्रा और जेलेपला दर्रा ये तीनों ही आपके सिक्किम राज्य में स्थित हैं। एक बार लोकेशन फिर से देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये आपकी सिक्किम वाली लोकेशन है। यहाँ पे नाकुला दर्रा देखने को मिलेगा, जेलेपला दर्रा और नाथुला दर्रा, ये तीनों ही आपके सिक्किम लोकेटेड हैं। नेक्स्ट है जम्मू से श्रीनगर का मार्ग किस दर्रे से होकर गुजरता है? तो ऑप्शन है जोजिला, बुर्जिल, बनिहाल या पीर पंजाल। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी यानी बनिहाल। बनिहाल कनेक्ट करता है जम्मू से श्रीनगर, जम्मू से श्रीनगर, ठीक है। वैसे ही आपका जोजिला कनेक्ट करता है श्रीनगर से लेह, ठीक है।
Next question, question number 14। यहाँ पे सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। सूची फर्स्ट में पर्वतीय दर्रे दे रखे हैं और दूसरी तरफ उनकी स्थिति है। यहाँ पे आप देखेंगे नाथुला दर्रा, नाथुला दर्रा आपका आप पढ़ चुके हैं, ये सिक्किम में लोकेटेड है, ठीक है। तो नाथुला दर्रा आप कनेक्ट करेंगे सिक्किम से। बोमडीला दर्रा अरुणाचल प्रदेश, लहासा से, लहासा को कनेक्ट करता है तवांग से। तुजुर दर्रा ये इम्फाल को आपका इम्फाल से और म्यांमार के बीच में लिंक देता है, यानी मणिपुर में लोकेटेड है। इसी प्रकार से सिपकीला दर्रा हिमाचल प्रदेश में है, जहाँ से सतलज, सतलज नदी होकर गुजरती है। तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा 14 का, वो है आपका ऑप्शन सी, यानी ए का 3, बी का 1, सी का 2 और डी का 4। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, उस दर्रे का नाम बताएँ जिसे उत्तराखंड में तीर्थयात्रियों द्वारा कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए प्रयोग किया जाता है। तो ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए मुख्यतः दो दर्रे यूज किए जाते हैं, एक है मानसादूरा, एक है मानसादूरा, दूसरा है लिपुलेख, ठीक है। मानसादूरा में क्योंकि बहुत सारी लैंडस्लाइड्स होती हैं, भूस्खलन होता है, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहेगा वो लिपुलेख रहेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 15 का correct answer is option D. Next question, question number 16, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? लिपुलेख उत्तराखंड, नाथुला अरुणाचल प्रदेश, रोहतांग हिमाचल प्रदेश, पालघाट केरल। ये, ये uppcs का क्वेश्चन है। तो लिपुलेख आपका उत्तराखंड का ही है, इसका ये करेक्ट रहेगा। नाथुला इसे देखते हैं, रोहतांग हिमाचल प्रदेश का, जहाँ से रावी नदी गुजरती है। पालघाट केरल और तमिलनाडु के बीच में, ये भी सही है। लेकिन नाथुला आपका सिक्किम में लोकेटेड है, ना कि अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। नाथुला, नाकुला और जेलेपला, ये तीनों ही आपके सिक्किम में लोकेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका टोगुप दर्रा, टोंगुप दर्रा भारत को किस देश के साथ जोड़ने वाला पर्वतीय मार्ग है? ऑप्शन ए अफगानिस्तान से, चीन से, पाकिस्तान से, म्यांमार से। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन डी म्यांमार से। एक बार इसकी लोकेशन देख लेते हैं टोंगुप दर्रे की। अगर मैप को देखें तो यहाँ पे आपको टेंगुप दर्रा देखने को मिलेगा, जो म्यांमार के रखाइन राज्य में स्थित है। अ, म्यांमार के ही रखाइन राज्य में स्थित है टोंगुप दर्रा, जो कनेक्ट करता है इंडिया से, इंडिया को म्यांमार से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खैबर का दर्रा कहाँ पर है? भूटान में, बांग्लादेश में, भारत में, पाकिस्तान में। तो करेक्ट आंसर पाकिस्तान। खैबर, गोमाल और आपका बोलन, ये तीनों ही पाकिस्तान में लोकेटेड है। क्वेश्चन नंबर 19, पालघाट निम्नलिखित में से किन पा-, मध्य, किन के मध्य स्थित है? पालघाट किन पा-, दो पहाड़ियों के मध्य स्थित है, ये हम बता चुके हैं। नीलगिरी और कार्डमम हिल्स, नीलगिरी और अन्नामलाई, अन्नामलाई और कार्डमम, कार्डमम या पालनी हिल्स। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, यानी पश्चिमी घाट की दो पहाड़ियाँ हैं, नीलगिरी और अन्नामलाई, इन दोनों के बीच में है पालघाट या पलक्कड़ घाट, जो तमिलनाडु को आपका केरल से कनेक्ट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित नहीं है? यहाँ पे पूछा कि हिमाचल प्रदेश में कौन सा स्थित नहीं है। बाड़ा लाचाला दर्रा, पाचाला दर्रा, सिपकीला दर्रा या जिलिपला दर्रा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ऑप्शन डी जिलिपला, ये सिक्किम में लोकेटेड है, ना कि आपके हिमाचल प्रदेश में। अब एक बार जितने भी हिमाचल प्रदेश में दर्रे हैं वो एक बार फिर से हम मैप पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बाड़ा लाचाला दर्रा हिमाचल प्रदेश में लोकेटेड है। इसके बाद देवसा दर्रा हिमाचल प्रदेश में है, रोहतांग दर्रा ये भी हिमाचल प्रदेश में है और आपका सिपकीला दर्रा ये भी हिमाचल प्रदेश में है। तो चार दर्रे मुख्यतः हिमाचल प्रदेश में आपको देखने को मिलेंगे। और ये जो आपका ऑप्शन फोर था जलेबला दर्रा, ये आपको सिक्किम में देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, बुर्जिल तथा जोजिल दर्रा, बुर्जिल दर्रा और जोजिल दर्रा निम्नलिखित में से किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के पार्ट हैं? तो ऑप्शन दे रखे हैं हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, सिक्किम या उत्तराखंड। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा Jammu Kashmir. Next question, question number बाईस, निम्नलिखित में से किस दर्रे को जम्मू और श्रीनगर को जोड़ने वाले गेटवे के रूप में जाना जाता है? जम्मू और श्रीनगर इन दोनों के बीच में कौन सा है? चांगला दर्रा है, अघिल दर्रा है, लानकला है, या बनिहाल है? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा बनिहाल दर्रा, ठीक है। बाकी जितने भी जम्मू कश्मीर और लद्दाख में जितने भी दर्रे हैं एक बार फिर से मैप पे देख लेते हैं ताकि बार बार चीज़ें याद हो जाएं, आपके दिमाग में सेट हो जाएं। मैप पे देखने का सबसे बेस्ट फ़ायदा, सबसे बेस्ट यूज ये होता है कि ये जो चीज़ें हैं वो आप अगर आप बुक से पढ़ोगे या कॉपी पे लिखी हुई चीज़ें होंगी तो वो चीज़ें आप रिटेन नहीं कर पाओगे, लेकिन जितना पिक्टोरियल मेमोरी है वो आपको बहुत लंबे समय तक याद रहेगी। आप चीज़ों को देखेंगे आपको पता चल जाएगा, भले ही एक्यूरेट लोकेशन ना पता चले लेकिन आप थोड़ा सा जान जाएंगे कि ये आपका नॉर्थ इंडिया का है या आपका पूर्वोत्तर हिमालय का है या आपका साउथ इंडिया का है। ये कहीं ना कहीं लोकेशन अगर आप देख चुके होंगे एक बार तो वो चीज़ें आपके दिमाग में फीड हो जाती हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बनिहाल दर्रा, बनिहाल दर्रा, ठीक है, जो जम्मू से श्रीनगर को कनेक्ट करता है। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे पीर पंजाल पास, बुर्जिल पास, ये सभी आपके जम्मू कश्मीर के हैं, ठीक है। इसी प्रकार से जोजिला जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बीच में है। जोजिला कनेक्ट करता है लेह को जो श्रीनगर से, ठीक है, ये भी आपका जम्मू कश्मीर का है। इसी प्रकार से खारदुंगला, ये आपके हिमा-, आपका लद्दाख वाले रीजन में है खारदुंगला। मीन, मीन ताका, ये आपका काराकोरम श्रेणी में है लद्दाख में। पारपीक, कुंजेरजा पास, अघिल पास, ठीक है, ये आपका सियाचिन ग्लेशियर के आसपास वाला, अ, थोड़ा उसके नॉर्थ में लोकेशन है। अघिल पास काराकोरम पहाड़ी में है। काराताग पास, ये भी आपका, अ, लद्दाख वाले रीजन में है। लानकला, पेंसिला, चांगला, ठीक है, इमिसला तथा उमलिंगला, ये हाईली, अ, सबसे ऊंचे इस, यानी सबसे ऊंचा ऐसा दर्रा है जिसपे मोटर वा-, कोई भी मोटर व्हीकल्स यूज किए जा सकते हैं, यानी मोटर वाहन प्रयोग करने वाला सबसे ऊंचाई का इंडिया का दर्रा है उमलिंगला पास, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि निम्नलिखित दर्रों में से किससे होकर लेह जाने का रास्ता है? लद्दाख की लेह में किस दर्रे से होकर जा सकते हैं? ऑप्शन दे रखा है जोजिला, सिपकिला, चुम्बी घाटी या बनियाल। ये भी पीपीसीएस सन दो हज़ार सोलह और Ssc में भी आ चुका है। तो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है आपका जोजिला दर्रा। ये आपका श्रीनगर से श्रीनगर से कनेक्ट करता है लेह को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश में एक बड़ा आकर्षण स्थल है। हिमाचल प्रदेश में क्या आकर्षण स्थल है? अघेल दर्रा, ये तो आपका जम्मू कश्मीर में अभी हमने देखा। चांगला दर्रा, ये भी उधर ही है। रोहतांग दर्रा, मीटका दर्रा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा रोहतांग दर्रा, जो जहाँ से होकर रावी नदी पास होती है, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश में एक बड़ा आकर्षण स्थल है रोहतांग दर्रा। लास्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म पहाड़ी दर्रों पहाड़ी दर्रों के संदर्भ में आ, सही है? यानी पहाड़ी जो दर्रे हैं उनके संदर्भों में इनमें से कौन सा कथन सही है? पहला है रोहतांग दर्रा, आप सामने लिखा है सिक्किम, लिपुलेख उत्तराखंड, बोमडीला हिमाचल प्रदेश, नाथुला अरुणाचल प्रदेश। तो यहाँ पे लोकेशन आप खुद से याद करिए। लाथुला नाथुला कहाँ पे था खुद से बोलिए, ये था आपका सिक्किम में। नाथुला, जेलेपला और नाकुला ये तीनों ही सिक्किम में है। बोमडीला ये आपका अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है। लिपुलेख ये आपका लिपुलेख, माना नीति, मानसादूरा ये सभी आपके उत्तराखंड में लोकेटेड हैं। इसी प्रकार से रोहतांग, ठीक है, ये आपका कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी रहेगा, यानी लिपुलेख, उत्तराखंड, ये सभी करेक्टली मैच है, बाकी सभी गलत हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका वीडियो खत्म होता है, ये क्लास नंबर फाइव थी। इसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम भारत की नदियों के बारे में जितने भी क्वेश्चंस आए हुए हैं विभिन्न आयोग में, उन वो सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो बने रहिएगा हमारे चैनल professor diary के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अधिक से अधिक संख्या तक लोगों तक पहुंचाइए इस वीडियो को। अगर आप पसंद आए हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद।